दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज टेस्ट योर नॉलेज में हम देखने वाले हैं टॉप 29 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि हर एक परीक्षा में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। उनतीस में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये 10 मिनट की वीडियो होती है, रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर। आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो सबसे कठोर पदार्थ मेरे प्यारे दोस्तों कौन सा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा डायमंड, यानी कि C is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सिक्किम, यानी कि B is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तक्षशिला विश्वविद्यालय, यानी कि C is the right answer. Question number four है, पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा पाँच, यानी कि C is the right answer. Question number five है, गैस का घनत्व अधिकतम होता है? तो सही आंसर रहेगा दोस्तों कम तापमान उच्च दाब पर, यानी कि पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को ले सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, उसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। छठा क्वेश्चन है, पहला भारतीय गवर्नर जनरल। तो पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों? राइट आंसर रहेगा सी राजगोपालाचारी, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सात है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में किसके मध्य लड़ा गया? सही आंसर रहेगा मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा।
आठवां क्वेश्चन है, संसार की सबसे महँगी वस्तु क्या है? संसार की सबसे महँगी वस्तु दोस्तों यूरेनियम है, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। नौवां क्वेश्चन है, पादपों में वास वाष्पोत्सर्जन किसके द्वारा होता है? राइट आंसर रहेगा रंध्र के कारण, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर दोस्तों ये स्थित है अमृतसर में। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सही उत्तर रहेगा सहारा रेगिस्तान। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा मुंबई में, यानी कि C is the right answer. विश्व का सबसे ऊँचा पशु किस जानवर को माना जाता है? जिराफ दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर टू हो जाएगा। विश्व में सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? सही उत्तर दोस्तों भारत हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. Question number fifteen है, विश्व के सबसे गहरी झील कौन सी है? सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करना, और जितनी भी वीडियो अभी तक अपलोड हो चुकी है उनकी प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से सारी वीडियोस देख सकते हैं। विश्व की सबसे गहरी झील दोस्तों कौन सी है? तो ये है बैकाल झील, यानी कि ए राइट आंसर। किस देश का कानून सबसे कठोर माना जाता है? सऊदी अरब का, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्रहवां क्वेश्चन है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया, तो सही आंसर रहेगा मुर्शिद कुली खान ने। सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, किस देश के लोग अधिक परिश्रमी माने जाते हैं?
अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जापान के लोग, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, इंडिया गेट कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर रहेगा नई दिल्ली, यानी कि B is the right answer. Asia का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा गोबी रेगिस्तान, यानी कि C is the right answer. इक्कीसवां क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुई, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? पृथ्वी पर कुल दोस्तों आठ महाद्वीप हैं, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दयानंद सरस्वती का असली नाम क्या था? तेईसवें का सही आंसर रहेगा मूल शंकर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। यूकेरियोटिक कोशिकाओं में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है? फास्फोलिपिड से, यानी कि चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारत में सबसे ज़्यादा तेलुगु भाषा कहाँ पर प्रचलित है? तेलुगु भाषा कहाँ पर प्रचलित है? तो राइट आंसर रहेगा आंध्र प्रदेश, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, कौन सा ग्रह पृथ्वी से सबसे दूर है? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नेपच्यून, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी पर प्रकाश को आने में कितने मिनट का समय लगता है? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आठ मिनट बीस सेकंड का समय लगता है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा।
महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी की अधिकता है? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा काली मिट्टी की, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। तमाशा किस राज्य का लोक रंगमंच शैली है? उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर महाराष्ट्र हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. देखिए उनतीस में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइए। किस देश का कानून सबसे कठोर माना जाता है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को प्राप्त कर सकते हैं। मास्टर PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।